Apple, Microsoft, Amazon, Google, Meta, NVIDIA, Tesla, Adobe, Intel, Netflix, Zoom, ये दुनिया की, सिर्फ इंडिया की नहीं, पूरी दुनिया की top technology companies में से हैं, और अगर आप ऐसी companies में invest करना चाहते हो, तो आपको लाखों नहीं, सिर्फ 160 रुपे चाहिए हैं. कैसे, real coin तक देखना बताता हूँ, और अभी save कर लो, कहीं बाद में भूलना जाओ. तो जैसे अपने याँ, इंडिया में nifty है, वैसे US में Nasdaq है. Nasdaq में listed top 100 non-financial sector की companies का एक index है, Nasdaq 100. इसमें majorly ये सारी tech companies हैं, और और भी बहुत सारी companies included हैं, जैसे eBay, PayPal, Oracle, और आप इनमें invest कर सकते हो, सिर्फ 160 रुपे में इस ETF के थूँ. इससे पिछले 10 सालों में हर साल और ने आवरिज 20% का रिटर्न दिया है, और जिस तरह से tech sector में changes आ रहे हैं, मुझे लगता है कि ये आगे आने वाले टाइम में एक safe bet हो सकता है. आपके क्या thoughts हैं? कमेंट्स में ज़रूर बताना. That was day 4 of investing in ETFs. Follow कर लो जिससे आगे की वीडियोस मिस ना हो और अगर stock markets basic से सीखना चाते हो, तो check the link in bio.